सो Hello Guys Mera name है sai kiran, आप देख रहे हैं miniy gamer। तो ये है आइसलैंड, इधर मैं 10 दिन सर्वाइव करने वाला हूँ। इधर बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है सर्वाइव होने करने में, क्योंकि इधर ना ही आपको पेड़ मिलेगा और ना ही कुछ भी एनिमल्स भी इधर स्पॉन नहीं होंगे। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फिर रास्ते में मेरे को एक केव दिख चुकी थी, लेकिन अंदर जाने के मेरे हिम्मत ही नहीं हुआ, तो मैंने इसीलिए उल्टे पैर भाग गया। तो बहुत ही ज़्यादा चलने के बाद मेरा जो हंगर बार से एकदम बहुत ही ज़्यादा कम हो चुका है और मेरे को लग रहा है कि मैं भाग रहा हूँ कि चल रहा हूँ। तो फिर मैंने इसीलिए एक तरकीब निकाला कि मैं फ़िशिंग कर लेता हूँ, लेकिन जब अंदर गया तो एक भी फ़िश मिला ही नहीं, तो बाहर आ गया। मेरे को समझ आ गया कि इधर सर्वाइव करना मतलब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। मैंने सुना कि रेगिस्तान में पानी की वजह से मर जाते हैं, लेकिन इधर पानी ज़्यादा हो जाने की वजह से मर जा रहे हैं। तो उसके बाद मेरे को और एक केव मिल चुकी थी। इस बार मैंने अंदर गया और अंदर जाते ही मेरे को वुड भी दिख गया। इसका मतलब इधर माइन शाफ्ट भी है, लेकिन इधर काफ़ी ज़्यादा ज़ॉम्बीज़ का आवाज़ आ रहा था, तो मैंने इसीलिए एकदम ऊपर चढ़ गया। तो फिर मैं चुपचाप उस गार्ड को बाहर बुलाकर एकदम मारने में लग गया। लगता है यही मेन गार्ड है, इसीलिए सारे गार्ड्स को इधर ही बुला लिया। लेकिन मैंने भी एकदम कम नहीं हुआ, एकदम सारे के सारे गार्ड्स को मेरा हाथ का जो पावर है मैंने दिखा दिया उन लोगों को, और सारे का सारे को मैंने मार दिया। अभी मेरे को समझ आ गया कि अगर मैं हाथ से ज़ॉम्बी को मारूंगा तो कितना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो फिर मेरे को चार रोटन फ्लैश मिल गया और एक कैरेट भी मिल गया। तो मेरे को जो रोटन फ्लैश देखकर इतना ज़्यादा खुशी हुई कि मैं बता भी नहीं सकता। और थोड़ी सी आगे बढ़ने के बाद मेरे को और एक गार्ड दिख गया, तो मैंने इस बार एकदम उल्टे पैर जाने का समय भी नहीं दिया, वो बहुत जल्दी फट गया और मेरे को कुछ स्टोन भी दे दिया। और मैं चुपचाप से उधर से बहुत ही ज़्यादा वुड कलेक्ट करने में लग गया। उसके बाद मैंने एक क्राफ्टिंग टेबल बनाया और उसके बाद मैंने एक वुडन पिकेक्स, और पास में बहुत ज़्यादा स्टोन था तो मैंने स्टोन भी माइन कर लिया और एक स्टोन का पिकेक्स भी मैंने बना लिया। तो बहुत ही ज़्यादा लूटपाट करने के बाद फाइनली मेरे पास आयरन का आर्मर भी आ चुका और मेरे पास आयरन का टूल्स भी आ चुका। अभी मैं थोड़ा सा सिक्योर फील कर रहा हूँ। तो बीच में क्या ना थोड़ा सा रिकॉर्डिंग नहीं हुआ था, तो मेरे को समझ आ गया कि इधर सर्वाइव करना कुछ ज़्यादा ही मुश्किल है, इसीलिए मैंने एक टेम्परेरी सा थोड़ा सा बेस बना लिया। उसके बाद मेरे पास एक कैरेट था, तो मैंने उस कैरेट को प्लांट कर दिया और मेरे पास बोन मिल भी था, तो मैंने उस बोन मिल को यूज़ कर लिया और फिर से मैंने कैरेट प्लांट कर दिया। तो इधर ना बहुत ही ज़्यादा फूड का बहुत ही ज़्यादा कमी हो रही थी, तो मैंने एक फिशिंग रॉड बना लिया और फिशिंग करने में लग गया। तो थोड़ी सी फिशिंग करने के बाद मेरा फिशिंग रॉड टूटने की हालत में आ चुका था, तो मैंने इसीलिए स्पाइडर्स को मारने में लग गया ताकि मैं थोड़ा सा स्ट्रिंग्स जमा कर सकूं। लेकिन वो स्पाइडर का कुछ ज़्यादा ही दोस्त थे, वो दोस्त आ गया मेरे को मारने के लिए, मैंने उसको मार दिया कर कर। लेकिन मैंने इन दोस्तों का वही हाल किया जो स्पाइडर का किया था। इसका ना कुछ ज़्यादा ही दोस्त है। अभी मैंने दो दोस्त को ऊपर पहुंचाया और फिर से इसने तीन दोस्त बुला लिया और वो दोस्त है वो एकदम मारने में एकदम पागल हो रखे थे मारने में तो। उसके बाद मेरे को और एक लोकल गार्ड मार रहा था, वो एकदम बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रहा था, मेरे को समझ में नहीं आया वो स्लो चल रहा है कि मैं स्लो चल रहा हूँ। यार इस स्पाइडर का कितना ज़्यादा दोस्त है भाई, ये दोस्त तो एकदम आकर फट जाता है, एकदम दीपावली मनाता है। यार मेरे को तो समझ में आ गया कि स्पाइडर को मारना एकदम बहुत ही ज़्यादा गलत होता है, कितना भी मारो उसका दोस्त कम ही नहीं होता और बहुत ही ज़्यादा दोस्त लेकर आता रहता है। तो वो स्पाइडर का दोस्तों को मारते मारते मेरा पूरा खाना ख़त्म हो चुका, तो मैं फिर से फिशिंग करने में लग गया। फिर से मेरा जो फिशिंग रॉड है एकदम टूटने की हालत में आ चुका, तो फिर से मेरे को स्पाइडर्स को मारना ही पड़ेगा। लेकिन इस बार मैं एकदम एक एक स्पाइडर को एकदम बाहर बुला बुला कर मैं मार रहा था ताकि वो अपना दोस्तों को ना बुला सके। लेकिन उसका दोस्त को भी पता चल गया कि मैं ऐसा कर रहा हूँ, तो वो दोस्त भी आ गया मेरे पीछे पीछे एकदम मारने के लिए। अभी तो एक दोस्त गया ही नहीं और एक दोस्त को उसने बुला लिया, लेकिन ये दोस्त अच्छा था, दोनों को लेकर चल गया और दो दोस्त आ गए। <laughs> अभी इधर तो ख़त्म ही नहीं हो रहा, बहुत ही ज़्यादा दोस्त है भाई इसके तो, एकदम बहुत ही ज़्यादा लोग आ रहे थे, एकदम मॉब्स मारने ही लग गए। इतना ज़्यादा दोस्त कौन रखता है भाई। यार अभी मेरे को समझ आ गया कि ये स्पाइडर को मारना मतलब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। इसका जो दोस्त है बिल्कुल कमी नहीं होते, एकदम आते ही रहते हैं, बस एकदम इन्फिनाइट है इधर, बस आते ही रहते आते ही रहते, कितना भी मार दो बस आते ही रहते हैं। लेकिन मैंने भी कम नहीं हुआ, सारे के सारे दोस्तों को मारने में लग गया। मेरे को फिर से समझ आ गया कि इधर रात में घूमना एकदम बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, तो मैं एकदम उल्टे पैर घर के लिए भाग गया। यार मेरा जो टूल्स है एकदम टूटने की हालत में आ जा रहा है, मेरे पास बहुत ही ज़्यादा रिसोर्सेज का कमी है और इधर वुड बिल्कुल भी नहीं मिल रहा। तो फिर थोड़ा सा माइन करते करते एकदम मेरे को एक माइन शाफ्ट मिल गया, तो इधर से मेरे को काफ़ी ज़्यादा वुड मिल जाएगा और इधर से मेरे को स्ट्रिंग्स भी मिल जाएगा, तो मेरे को स्पाइडर को मारने का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा और उसका जो दोस्त है उससे भी मैं बच जाऊंगा। तो फिर मैंने इधर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिंग्स और काफ़ी ज़्यादा वुड और काफ़ी ज़्यादा आयरन भी मैंने इधर से जमा कर लिया। तो मैं ना एकदम आराम से चुप चुप कर सारे के सारे रिसोर्सेज कलेक्ट कर रहा था, तो और एक गार्ड ने देख लिया, वो भी चुप चुप कर मेरे को मार रहा था, लेकिन मैंने उसे ऐसे ही मार दिया। तो फिर उसके बाद मेरे को एक चेस्ट दिख चुकी थी और उस चेस्ट में सिर्फ और सिर्फ गोल्डन एप्पल और बाकी कुछ अच्छा सामान नहीं मिला। और एक चेस्ट में से मेरे को और एक गोल्डन एप्पल मिल गया और बाकी नॉर्मली सामान था। मेरे को और एक चेस्ट मिल चुका था, तो इस चेस्ट में नेम टैग है और कुछ रेल्स वगैरह और नॉर्मली सामान है। तो लूटपाट करते करते मेरे को एक एमेथिस्ट का बायोम मिल चुका, तो मैंने उधर से काफ़ी ज़्यादा एमेथिस्ट का शार्ट्स कलेक्ट कर चुका था। तो इस माइन शाफ्ट में जितना भी वुड था मैंने सारे के सारे वुड एकदम से कलेक्ट कर लिया। ये माइन शाफ्ट लग ही नहीं रहा अभी तो, एक केव जैसा लग गया पूरे के पूरे। तो तो वो उस माइन शाफ्ट से मैंने बहुत ही ज़्यादा रिसोर्सेज कलेक्ट कर चुका, काफ़ी ज़्यादा आयरन का और काफ़ी ज़्यादा वुड मैंने कलेक्ट कर चुका था उससे। और मेरे पास जितने भी आयरन था मैंने सारे आयरन को स्मेल्ट करने में लगा दिया और मेरे पास जो फार्म है उसको भी मैं बढ़ाने में लग गया। तो अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब करना भूलना मत।